पूर्वांचल के बाहुबली धनंजय सिंह का नाम एक बार फिर से सुर्खियों में है। दरअसल नमामि गंगे योजना के प्रोजेक्ट मैनेजर अभिनव सिंघल के अपहरण मामले में कोर्ट ने धनंजय सिंह को दोषी करार दिया है। हालांकि यह पहली बार नहीं है जब किसी विवाद से धनंजय सिंह का नाम जुड़ा हो, बल्कि हमेशा से ही धनंजय सिंह का नाम विवादों से जुड़ता रहा है। अगर धनंजय सिंह के राजनीतिक करियर की बात करें तो राजनीति में आने से पहले जराइम की दुनिया में धनंजय सिंह का नाम काफी बड़ा हो चुका था। धनंजय सिंह ने Jaunpur के टीडी कॉलेज से छात्र राजनीति से अपने करियर की शुरुआत की। टीडी कॉलेज से होता हुआ धनंजय सिंह का कारवां लखनऊ विश्वविद्यालय पहुंचा, जहां पर धनंजय सिंह की दोस्ती अभय सिंह से हुई। अभय सिंह मौजूदा समय में समाजवादी पार्टी के विधायक हैं। कभी दोनों जिगरी यार हुआ करते थे, लेकिन आज दोनों के बीच की जो अदावत है वो भी किसी से नहीं छिपी है। साल 2000 तक आते आते पूर्वांचल में जराइम की दुनिया में धनंजय सिंह का नाम काफी बड़ा हो चुका था। हालांकि उसके बाद धनंजय सिंह ने राजनीतिक सफर की शुरुआत की। साल 2002 में Jaunpur के रारी विधानसभा से धनंजय सिंह निर्दलीय चुनाव जीते और यूपी विधानसभा पहुंचे। साल 2007 में लोक जनशक्ति पार्टी ने धनंजय सिंह को Jaunpur से अपना उम्मीदवार बनाया और तब भी धनंजय सिंह वहां से चुनाव जीत गए। हालांकि धनंजय सिंह साल 2009 में यूपी विधानसभा से संसद पहुंच गए, Jaunpur से सांसद बने और उसके बाद उनका जो राजनीतिक सफर है वो ऐसे ही जारी रहा। हालांकि देखा जाए तो उस दौरान धनंजय सिंह के ऊपर तमाम मुकदमे दर्ज हुए, जिसमें हत्या, अपहरण, रंगदारी, वसूली, ये तमाम मामले थे और इन धाराओं में धनंजय सिंह के खिलाफ दर्जनों मुकदमे दर्ज किए गए। तब पुलिस ने धनंजय सिंह पर इनाम भी घोषित किया। धनंजय सिंह जेल भी गए। हालांकि राजनीति में आने से पहले एक बार धनंजय सिंह के इनकाउंटर की खबर भी सामने आई, लेकिन कुछ समय तक भूमिगत रहने के बाद जब धनंजय सिंह सामने आए तो उसी फर्जी इनकाउंटर मामले में पुलिस वालों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया। हालांकि अब जिस तरीके से धनंजय सिंह का नाम एक बार फिर से सुर्खियों में है, कह सकते हैं कि अगर इस मामले में धनंजय सिंह को सजा होती है तो फिर उनके चुनाव लड़ने पर संकट खड़ा हो सकता है, क्योंकि कुछ समय पहले ही धनंजय सिंह ने ये ऐलान किया था कि वे Jaunpur से चुनाव लड़ेंगे। हालांकि देखा जाए तो वहां से भारतीय जनता पार्टी ने अपना उम्मीदवार घोषित कर दिया है, लेकिन अब चूंकि जो सबसे बड़ा संकट है वो धनंजय सिंह के राजनीतिक करियर के ऊपर है, क्योंकि साल 2020 में जिस मामले में धनंजय सिंह के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया था, उसी मामले में कोर्ट ने धनंजय सिंह को दोषी करार दे दिया है और इस मामले में अगर धनंजय सिंह के खिलाफ सजा मुकर्रर की जाती है तो फिर उनके मंसूबों पर पानी फिर सकता है। वीडियो जर्नलिस्ट निखिल गौड़ के साथ Avinash Singh, news nation, Lucknow. Video journalist Nikhil Gaur के साथ Avinash Singh, news state, Lucknow.